नमस्कार मैं हूँ आपके साथ प्रेइना तलवार और आप देख रहे हैं First By TV जैसे कि आप जानते हैं कि हर बार हमारे शोग में एक खास शक्सियत आपके सामने रूबर होती है और आज भी हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद हैं कमल ठाकुर जी सर बहुत बहुत आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में धन्यवाद आपका परिशे में देदू कि उद्ध्योगर व्यापारिक शेत्र में लगातार कारे करने वाले और एक तरीके से लोगों के लिए काफी अच्छी सुविदाय उपलब्द करानी के लिए सर ने बहुत सरे कारे किये हैं उनी से जानेंगे कि इस दौड में वो कब से दौड रहे हैं और किन कि लोगों ने उनका साथ दिया और कैसा उनका सफर है अब तक बताये सर्थ हाँ मैं इसमें मतलब एक उद्धोगिक चेत्र विक्सित कर रहा हूं जिसका नाम विश्करमा इंडस्ट्रिल स्टेट है उसके माध्यम से गद्धस वर्षों से मैं उद्धोग चेत्र में लगातार करे रहत हूं और उसमें अने को समस्या आती थी तो हम जिलादिकारी के माधम से एक अपने शहर में उद्धोग बंदू की एक बैठक होती है वो तीन माह में जिलाओ उद्धोग बंदू की बैठक हमारे जिलादिकारी उन समस्याओं से हमारे साथ रूबरो होकर उन पर हमको निदान दि कर थी हमारे यहां टेलिसकोपिक पदसी से विकास शुलक वसूला जा रहा था जो 2014 से 2019 तक लिया अज गया है उसमें दिक्कत आ रही थी जो बड़ा भूखंड का भाग होता था उसमें एक पत्रावली पर तेरे लाक रुपे जादा वसूला जाता था हम लोगों की डिमांड थी के गुणक गटक के आधार पर शाषन कहता है वही उसकी शाषन की मंचा है आपको उसी दर से इसको वसूलना चाहिए वह बात लिखकर शाषन गई और हम लोग शाषन गए शाषन में अ खाली भाग है उस पर विकाश उल्की देता नहीं बनेगी हमने जिलादीकारी सर को समझाया कि सर घर बनता है 180 मीटर से लेके साड़े 300 मीटर तक और उद्योग लगता है अपनी बात रखी फिर एक बैठक प्रमुक सची आवास नितिन गोकंड सर के साथ हुई एक नुमाइंद की मेरत विकास प्रादिकंड से हुई वहां के जो उत्तर प्रदेश के नगर्नियों जखें वह हमारे साथ बैठे और आवास बंदू के जो हैड़ है उत्तर प्रदे बनने के बाद यहां पर उसको स्विकरता नहीं मिली तद प्रांथ हम इसी सर्च से मिले और उन्होंने कहा कि इसमें कुछ कंफ्यूजन है दुबारा नहीं से मेरत से पत्र लिखा गया दुबारा वहां से वही लिखकर आया कि इनकी चूटे बनती हैं इसी दोरान पुने य कि आये थे उनके माध्यम से शाषन को लिखा गया उसमें भी स्पस्टा यह लिखकर आया कि जो दो तीन बिंदू की हमारी डिमांड थी हमने कहा कि इंडस्टी में गोदाम अनुमन क्यों नहीं होगा गोदाम के अनुमत हमें दी जाए उस पर यह लोग इंपेक्ट फीस उद्धोग किया जा रहा है तो दौनों को जोड़कर जो उसका छित्रफल आता है उस पर गुणक गटक आधार पर आप लीजिए तो उसको भी अनुमन नेता हमको मिली और फिर आप वर्तमान में अपने वीसी राजेस पांडे जी आए जो बहुत पॉजिटिव एटी टू विकास प्रादिकन से उद्धोग बंदू के लिए कि यह जो आदेश था इसकी अनुमन नेता हमने मान ली है और इसी प्रकार से मिरट विकास प्रादिकन में अपकारे आगे के किये जाएंगे उद्धोग एक मांचितर इसी तरीके से पास होंगे और आप मुझे लगता है कि शायद उसकी अनुमन नता देकर उन्होंने कवर्ड एरिये पर और जो दोहजार तीन चार का शाशन आदेश आया हुआ है उसके आधार पर उद्धोग को चूट देने की बात कर रहे है तो जो चीज काफी पहले हो जानी थी उसमें बार बार पत्र लगाने की जरूत पुस्टी करने के लिए बार बार पत्र लिखते हैं जबकि जो शाशन के मुख्ण नगर नहीं हो जयए उन्होंने कहा कि जो डिगरी केरी मेरे पास है सिटी पी के पास है तो जो मैं लिख कर भीज ना उनको समझ लेना चाहिये लेकिन उसी विशे है को आप बार बार मुझ प्रदेश में मुख मंत्री जी वो चाहते हैं कि उध्योग लगें रुजगार मिले लोगों को रुजगार का सरजन नहीं हो पा रहा है तो इंडस्टी एक ऐसा चेतर है कि जहां एक बड़े उध्योग पत्ती हैं देश में जिनके एक लाक लोग करमचारी के रूप में लिए उसको बनाया है उसको बना भाग मानकर हमें मुक मंत्री जी के दोरा मुहां बुलाया गया था वहाँ पर हमारी मुक्सची अनुप पंडे सर के साथ बात हुई और उन्होंने पूछा भी शहर में उद्धो कैसे बढ़ सकता है तो हमने उनको बताया कि भी शहर को साल दो साल बहुत तेजी से हम उमीद रख रहे हैं दिली मेरट एक्सप्रेस वे हाईवे बनने वाला है रैपिड पहुंचने वाली है जेवर के हवाई डे पर काम लग गया है लोकल हवाई डे की हम बात कर रहे हैं गड से सौनीपत का जो रास्टे राजमार्क है उसका ठेकर चुट गया है हापुड से बुलेंच शहर पर निर्मान जारी है मेरट से पॉड़ी पे जाने वाले रास्ते का भू अरजन की कारवाई चल लई है और अगर हमको लोकन रूलान मिल जाती है तो मतलब जहां एक और दिल्ली NGT के चित्र में 25,000 काईयों को बंद करने की बात करता है तो उनके रुजगार के सरजन के लिए उनको विस्तापित होना पड़ेगा और मैं देख रहा हूं कि उधर गुडगावा टाइट है उधर नॉड़ा टाइट है उधर दिल्ली टाइट है तो एक्सप्रेस वे के सी लेगा जाई है तो सर पिछले एक दश्रक के अगर हम बात करें तो उध्योग के शेत्र में वापार के शेत्र में कितना बदलाव आया है हमारे शेहर में हम लगाता डिमांड कर रहे थे पूर में भी कि भी हमको हमारे यां दरसल एक पर टरबल शुरू से है कि भी पाँच प्रतिशत है और उसमें उन्होंने कहा है अभी हम लोग यह लड़ाई लड़ रहे हैं कि यह केवल मेरे ट्विकास प्रादिकर्ण को ही पावर दी जाए कि वह हमारा मांची तरदनग्रिया अगरी कल्चर में पास कर दें लेकिन अभी उन्होंने कहा है कि आप उस पर परिवर्तान शुल्क नहीं लेंगे लेकिन वो शाषन मांगा जाता है और शाषन मांगा जाने के बाद उसमें थोड़ा समय किल हो जाता है लेकिन सरकार की मंशा है उद्धोकों को बढ़ाने की अगला सबासर मेरे यह है कि अगर हमारे शहर में लोगों को बाहर से आक इंवेस्ट करना हो या फिर कोई बड़े इंवेस्टर से आप इंवेस्ट करना चाहते है तो उसकी क्या-क्या चीज़े लोगों को ध्यान में रखनी होती है या फिर कितना गवर्मेंट से उन्हें फ पूरे देश में लागो हो गई है तो आज वर्तमान की स्थिती मेरट की इतनी अच्छी है कि मेरट एक ऐसा इस्थल बन चुका है कि जिससे पांच राजय जूडते हैं आप आगे सीधे चले जाएंगे तो उत्रा खंड आ जाएगा आप इधर चले जाएंगे यूपी आ बागपत को क्रॉस करेंगे हर्याना आजाएगा हर्याना क्रॉस करेंगे पंजाब आजाएगा तो एक ऐसा केंद्र बिंदु मेरट जो पांच राज्यों को जोड़ने की चमता रखता हो और जहां कर परनाल समानी समानने रूप से एक होती हो तो अब से पूर में अलग-अ प्रतिशस से बिखता है वही राजस्थान में डिफ्रेंट से बिखता है अब समान कंपनाली से मेरट को बहुत जादा फायदा है क्योंकि यह मद्ध बिंदू में पढ़ता है और इसके चारों तरफ चार पांच राज्यों को जोड़ोने की चमता रखता है और इंवेस्टमे में इस प्रकार के पानी के उपलबता के लिए बहुत बड़े-बड़े जतन करने होते हैं तो इसलिए मेरट बहुत अच्छा है तो भविश्य में क्या एक तस्वीर देखी जा सकती है अपने शहर की हमको ऐसा लगता है कि आन 5 साल बाद मेरट एक ऐसे परिवेक्ष के दौ तो श्रॉट में आएगा की जिससे लोग कल रानल नहीं करते थे की बुढ़ 300 ऐसा है हमको लगता था नॉइडा इसा बन सकता है हमको लगता था दिली के बाहर जाने वाला Rajastha Naonic что ऐसा बन सकता है तो लेकिन क्योंकि उन सब से हमारे हैं बहुत जादा हैं और वहां पर जो जिस lesus महारे आवाज किस रेट में हमारे कामराइशल बूर इनद जिस रेट में हमारे हैं और्डोक इंडू Eli तो उसका सीधा सीधा फायदा मेरट को मिलता है जेवर का हवाइड़ा बनेगा तो सीधा सीधा मेरट को फायदा आएगा इतना सब देवलप्मेंट का मुझे लगता है कि 5 साल बात मेरट का बविश बहुत उजवल है यहां के लोगों के लिए रुजगार के अवसर बहुत अच्छे ढंग से आप राप्त होने वाले हैं और शहर उडान भरने के लिए तयार खड़ा है तो विकास के शेतर चारों तरफ से इस वक खुले हुए हैं वह रास्ते कहीं से भी ब्लॉक नजर नहीं तो क्या इस बीच है कुछ कमिया ऐसी जो अभी रोक रहे हैं या और होनी चाहिए डेवलप्मेंट में दीरे दीरे जो सरकार की मंचा है जो धरातल पर आनी चाहिए उसके बीच में जो लोग कुछ बैठे हुए हैं जो लगता है कि पुराने तरीके से सरकारें चलती थी बीच में जिग-जैक प्रोसेस होते थे तो जितने लोग आपके साथ इस सफर में हैं कि वो भी चाहते हैं कि हमारे शेहर दिन पर दिन तरक्की करें उद्द्योगर वैपार कर जो शेतर है वो और जादा विकास शील तो वो है और विकसित पूरी तरीके से वो हो जाए तो क्या आपकी ऐसी कामना या क्या मैसेज आ देना चाहते हैं इसको लेकर शेहर वालों के लिए मैसेज देना चाहता हूं कि बहुत अच्छा हो जाएगा और लेडी हम अच्छे हैं भी पूरे भारत में हम कर्शी यंत्र बेशते हैं पूरे भारत में हम जीब बेशते हैं पूरे भारत में हम कैशी बेशते हैं पूरी नादर अली का बेंड पूरी दुनिया में निवस्ता, घर में मुम्ताज नहीं जाती है, वो मेरट को मुकाम हासिल है, बाइए और चले जाएंगे हसनापुर असत्यसत्त की जीत हुई थी, यहीं से जब रावन को मंदोदरी ने समझाया था, मेरट की थी, कि तुम दे दो उन नहीं मानें, उन्होंने भोगा, मेरट तो विरासत का वो शहर है, जब जब असत्यसत्त की लड़ाई हुई है, यहां के लोगों ने एक दुधंबी बजाई है, और मार्क दर्शन दिया है, जरूरत क्या थी, पांच गाउं मांगने की बगवान शिरी किष्ण को, उन्होंन और मेरट के अच्छे मनोभाव के लिए कारे करते रहेंगे, तो ऐसी हम भी कामना करते हैं, फिलाल इजाज़त दीजिए, लेकिन सर का जो कुछ कहना है, इस वीडियो को शेर करके लोगों तक इस बात को जब पहुंचाएगा, और हमारा शेहर ना सिर्फ अपनी शेहर में कि पूरे देश में मेरट अपना नाम कमा रहें लगाता है, ऐसे ही नाम करता रहें, ऐसी हम तब की कामना है, बहुत बदर निवाद चार हमाई स्टूडियो में आने के लिए, थैंक्यू परना, मस्कार